हेलो फ्रेंड्स, आज हम सूजी और बेसन का बहुत ही मज़ेदार सा नाश्ता बना के रेडी करेंगे, जो बहुत ही कम सामान में बन के रेडी हो जाता है और खाने में भी फ्रेंड्स बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है। तो फ्रेंड्स, इसे बनाना भी बहुत ही आसान है, बहुत आसानी से आप इसे बना सकते हो और फ्रेंड्स ये बहुत ही ज़्यादा क्रंची भी बन के रेडी होता है। तो आप सुन सकते हो फ्रेंड्स इसकी क्रिस्पीनेस और आप देख सकते हो ये कितना ज़्यादा टेम्पटिंग लग रहा है देखने में। तो बस इस तरह की रेसिपी बनाने के लिए स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल Desikitchen में और मैं हूं ममता। इसे बनाने के लिए मैंने यहाँ पे एक कप सूजी का यूज़ किया है। तो यहाँ पे बारीक वाली सूजी मैंने ली है, आप कोई भी सूजी का यूज़ कर सकते हैं। आधा कप मैंने इसमें बेसन ऐड कर दिया है। टेस्ट के अकॉर्डिंग हम नमक ऐड कर देंगे। उसके बाद यहाँ पे मैंने तीन चम्मच दही का यूज़ किया है। तो फ्रेंड्स ये दही बिल्कुल ऑप्शनल है, अगर आपके पास है तो डाल सकते हो, अदरवाइज़ आप इसे स्किप कर सकते हैं। दही डालने से इसका टेस्ट बहुत ही ज़्यादा इन्हेंस हो जाता है, इसलिए अगर आपके पास दही हो तो आप उसका यूज़ ज़रूर करें। और सभी को बहुत अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अगर आप कुछ ड्राई मसाले वगैरह आप इसमें ऐड करना चाहते हो तो आप कर सकते हो। उसके बाद क्या करेंगे फ्रेंड्स, इसमें मैं थोड़ा-थोड़ा पानी डालते जाऊंगी और एक लम्स फ्री घोल बना के हमें यहाँ पे रेडी करना है। तो हमें बहुत गाढ़ा घोल नहीं बनाना है, एकदम पतला घोल हम बना के रेडी करेंगे। तो ये देखिए हमने यहाँ पे घोल बना लिया है। अब हम क्या करेंगे, मैंने यहाँ पे एक गैस पे पैन रखा है, उसमें एक से डेढ़ चम्मच के करीब मैंने ऑयल ऐड कर दिया है। एक चम्मच हम जीरा ऐड कर देंगे, थोड़ा सा मैंने हींग ऐड कर दिया है और इसे हम थोड़ा सा फ्राई कर लेते हैं। जैसे ही हमारा जीरा थोड़ा सा फ्राई होता है, मैं एक चम्मच यहाँ पे चिली फ्लेक्स ऐड कर रही हूँ। फ्रेंड्स अगर आप चाहो तो यहाँ पे ग्रीन चिली को बिल्कुल बारीक कट करके भी आप यहाँ पे यूज़ कर सकते हैं। और यहाँ पे दो से तीन चम्मच मैंने यहाँ पे सफ़ेद वाला तिल का यूज़ किया है, वो हम ऐड कर देंगे और थोड़ी देर के लिए इसे हम ऐसी इसी तरह से भून लेंगे। तो उसके बाद क्या करेंगे फ्रेंड्स, इसे भूनने के बाद हम यहाँ पे जो हमने घोल बना के रखा है बेसन और सूजी का, वो हम इसमें ऐड कर देंगे और गैस की फ्लेम को हम इस समय लो पे रखेंगे। सूजी और बेसन का जो घोल हमने इसमें ऐड किया है, उसके बाद क्या करेंगे, इसे हम बहुत अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसी तरह से चलाते हुए बिल्कुल हमें इसे ड्राई करना है। तो यहाँ पे गैस की फ्लेम को आप थोड़ा सा यहाँ पे ज़्यादा कर सकते हो। मैंने आधा चम्मच यहाँ पे हल्दी पाउडर ऐड किया है कि ताकि थोड़ा सा इसका कलर भी अच्छा आए फ्रेंड्स। उसके बाद यहाँ पे मैंने कटा हरा धनिया भी ऐड किया है और इसके बाद हम इसे इसी तरह से चलाते जाएंगे और बिल्कुल यहाँ पे हमें इसे ड्राई कर लेना है। और ये बहुत ही ईजिली और बहुत जल्दी ये मतलब हमारा जो ये मिक्सचर है बिल्कुल ड्राई होने लगता है। तो आप देख सकते हो इस तरह से हमें इसे इसी तरह से चलाते जाना है और बिल्कुल ये थोड़े टाइम में ही बिल्कुल अच्छे से ड्राई हो जाता है। तो ये देखिए फ्रेंड्स, इस तरह से हमें इसे इसी तरह से मिक्स करते रहेंगे और इसे बिल्कुल हमें ड्राई कर लेना है। थोड़ा सा ये मिक्सचर मैं अपने हाथ पे ले रही हूँ और इसे हम अच्छे से रोल करेंगे। अगर ये हाथ पे आपके अच्छा सा एक बॉल जैसा शेप बन रहा है तो अगर वो होल्ड हो रहा है तो मीन्स आपका जो ये बैटर है बहुत अच्छे से रेडी हो गया। लेकिन अभी ये रेडी नहीं हुआ तो मैं क्या करूँगी, थोड़ी देर से और इसी तरह से इसे ड्राई कर लूँगी। और ये देखिए, ये बिल्कुल अच्छे से मैं इसे बॉल बना रही हूँ तो बन के रेडी हो रहा है और मेरे हाथ पे भी बिल्कुल नहीं चिपक रहा है। तो बस इसी टाइम पे हम क्या करेंगे, मैंने यहाँ पे एक थाली ली है तो उसी में क्या करूँगी, ऑयल से अच्छे से ग्रीस कर दूँगी और जो मिक्सचर मैंने यहाँ पे ड्राई बना के रखा है वो हम इसमें ऐड कर देंगे और उसके बाद अच्छे से हमें इसे फैला देंगे। तो फ्रेंड्स, मैं इसे बहुत ज़्यादा मोटा नहीं रख रही हूँ, थोड़ा पतला ही रखेंगे। अगर बहुत ज़्यादा मोटा हो जाएगा फ्रेंड्स तो ये क्रिस्पीनेस बहुत ज़्यादा नहीं होगा, थोड़ा क्रिस्पी इसका कम होगा। तो इसलिए मैं क्या करूँगी कि थोड़ा इसे पतला ही फैलाऊँगी। और यहाँ पे देख सकते हो, मैं इसे आपको कट करके दिखाऊँगी इसका किस थिकनेस कितना मैंने इसे पतला रखा है। और उसके बाद थोड़ा सा ठंडा हो जाने के बाद इसके बाद हम इसे कट लगा लेंगे। फ्रेंड्स, आप चाहो तो इसे तीन से चार दिन तक आप इसे फ्रिज में स्टोर करके भी रख सकते हो और जब आपका मन हो तो आप इसे निकाल कर फ्राई करके आप इसे इंजॉय कर सकते हैं। तो ये देखिए फ्रेंड्स, मैंने यहाँ पे कट कर ली और आपकी थिकनेस को देख सकते हो मैंने कितना इसे थिक रखा है। बस इसी तरह से करके हमें यहाँ पे सभी बना लेना है। तो फ्रेंड्स, ये रेसिपी बहुत ही आसान रेसिपी है और खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है। आप ये रेसिपी एक बार फ्रेंड्स आप ज़रूर ट्राई करें और आशा करती हूँ कि आपको हमारी ये रेसिपी ज़रूर पसंद आएगी। तो देखिए फ्रेंड्स, मैंने यहाँ पे सभी हमारे जो नाश्ता है बन के रेडी हुआ है। उसके बाद मैं क्या करूँगी, यहाँ पे सेलो फ्राई कर लूँगी। आप यहाँ पे इससे भी कम ऑयल में इसे आप सेलो फ्राई कर सकते हैं फ्रेंड्स। बहुत इजी और बहुत ही कम ऑयल में ये नाश्ता बनके रेडी होता है और खाने में भी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है और बहुत ही कम सामान में ये बनके रेडी हो जाता है। जो आपके घर में अवेलेबल हो, आप फटाफट इस तरह से आप नाश्ता बना के सुबह या शाम के चाय के साथ आप इसे इंजॉय कर सकते हैं या फिर कोई गेस्ट आए फ्रेंड्स तो आप इसे फटाफट बना के रेडी कर सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए आप इसे अलट पलट कर मस्त क्रिस्पी होने तक हम इसे फ्राई कर लेंगे। आप इसे किसी भी चटनी के साथ आप इसे सर्व करें, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी ये रेसिपी बन के रेडी होती है। तो फ्रेंड्स, आशा करती हूँ आपको ये रेसिपी ज़रूर पसंद आई होगी और अगर आपको रेसिपी मेरी पसंद आई हो तो प्लीज़ आप मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। यहाँ पे आप देख सकते हो मैंने यहाँ पे फर्स्ट बैच निकाल लिए हैं और दूसरा बैच भी इसी तरह से मैं करके फ्राई कर लूँगी। आप देख सकते हो फ्रेंड्स, ये कितना ज़्यादा टेम्पटिंग लग रहा है देखने में। ये खाने में भी फ्रेंड्स बहुत ही ज़्यादा लगता है, अच्छा लगता है और बहुत ही ज़्यादा ये क्रिस्पी भी बन के रेडी होता है। तो इसी तरह से करके हमने यहाँ पे सभी बना लिए हूँ। अब मैं इसे सर्व कर लूँगी।
तो फ्रेंड्स, आप भी इस ये नाश्ता एक बार ज़रूर ट्राई करें और बहुत ही कम तेल में भी आप इसे बना के रेडी कर सकते हैं। मैंने यहाँ पे थोड़ा सा ज़्यादा ऑयल में सेलो फ्राई किया है। आप इसे थोड़े से ऑयल में भी आप इसे अलट पलट कर क्रिस्पी होने तक फ्राई कर सकते हैं और आप देख सकते हो कितना ज़्यादा ये टेम्पटिंग लग रहा है देखने में। तो फ्रेंड्स, ये खाने में भी बहुत ही ज़्यादा यम्मी रेसिपी है। तो आप इसकी क्रिस्पीनेस को सुन सकते हो। ये देखिए फ्रेंड्स, मैं आपको एक तोड़ के भी दिखाती हूँ, आप अंदर का टेक्सचर भी देख सकते हो। तो ये देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे ये देखिए, आप देख सकते हो ऊपर से कितना ये क्रिस्पी है और अंदर से कितना सॉफ्ट बन के रेडी हुआ है। और सूजी के कारण फ्रेंड्स ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है और बेसन जो हमने इसमें ऐड किया है इसका टेस्ट बहुत ही ज़्यादा इन्हेंस कर देता है। तो आप इस रेसिपी को एक बार ज़रूर ट्राई करें और अगर पसंद आए तो मेरे चैनल को, मेरे वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कर, करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो फिर मिलते हैं फ्रेंड्स नेक्स्ट रेसिपी के साथ नेक्स्ट वीडियो में। Okay, bye and take care friends.